हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आप सभी का स्वागत है आपके अपने ही बिहार कुकिंग में। तो आज हम आप लोगों के लिए चावल का खीर लेके आए हैं। तो हम चावल का खीर बनाकर आप लोगों को दिखाते हैं कि घर में कैसे चावल का खीर बनाया जाता है। ये एक केजी से ज़्यादा मेरा दूध है। इधर हमारा चावल है और इधर हमारा देखिए मसाला है, नारियल छोड़ा, ये हमारा कुटी हुई इलायची है, ये हमारा इधर हमारा नारियल का पाउडर है और चीनी है और घी है। ये घर का ही चावल है, तो हम घर के ही चावल से आप लोगों को खीर बनाकर दिखाएंगे। नया वाला चावल है जो लवकुटवा बोला जाता है, तो उसी चावल से हम आप लोगों को खीर बनाकर दिखाते हैं। एक चीज़ सीक्रेट है मेरा, जो खीर में डालकर बनाकर आप लोगों को दिखाएंगे, उससे खीर बहुत ही टेस्टी बनता है। तो एकदम हम बिहारी स्टाइल में खीर बनाकर आप लोगों को दिखाते हैं। तो चावल को हम दूसरे बर्तन में ले लेते हैं, इसको अच्छे से हम पानी से धो लेते हैं। किसी छन्नी की मदद से भी आप इसे पूरे पानी निकाल सकते हैं छान कर। तो देखिए चावल हम कितना अच्छा से धोकर, ये बिल्कुल इसमें पानी नहीं है। सीक्रेट चीज़ जो है हमारा घी, हम इस चावल में एक से डेढ़ चम्मच घी ऐड करेंगे। ये घी भी हमारा घर का है, हम जो भी बनाते हैं घर में ही बनाते हैं। तो ये मेरा घर का घी है, तो घी आप लोग देख सकते हैं। घी का भी वीडियो हम अपने चैनल पे अपलोड कर चुके हैं, तो आप वहाँ से भी घी बनाना सीख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे हम घी ले लिए हैं एक से डेढ़ चम्मच। तो चलिए हम आप लोगों को बनाकर इसे खीर को दिखाते हैं। तो देख सकते हैं दूध हम गर्म होने के लिए भी रख चुके हैं। तो देखिए दूध में उबाल आ गया है। अब हम इसमें चावल ऐड करेंगे। तो आप लोग भी एक बार इस अंदाज में खीर बनाकर ज़रूर बनाकर खाइए, बहुत ही अच्छा लगता है। और पूजा पाठ के दिन इसी टाइप से खीर बनाना चाहिए, बहुत ही अच्छा लगता है। तो जब भी हमारे घर में पूजा पाठ का टाइम रहता है तो हम खीर इसी टाइप से बनाते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है। इसे हम लगातार चलाते रहेंगे। जितना आप जितना खीर को चलाइएगा खीर उतना ही अच्छा बनकर तैयार हो जाएगा। इसे हम देख रहे हैं बराबर चला रहे हैं। इसमें अब हम दो तेज पत्ता ऐड करेंगे। आप जब भी खीर बनाते हैं तो हम तेज पत्ता ज़रूर ऐड करते हैं। आप लोग भी तेज पत्ता ऐड करके एक बार खीर बनाकर ज़रूर खाइए, बहुत ही अच्छा बनता है इस सबसे खीर।
देखिए हम किस तरह से इसे चला रहे हैं। एकदम हम कंटिन्यू खीर को चलाते रहेंगे, उससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। तो आप लोग वीडियो में बने रहिए, आप लोग का बहुत ही सपोर्ट का ज़रूरत है तो आप लोग सपोर्ट ज़रूर कीजिए। आप वीडियो देख लेते हैं, लाइक नहीं करते हैं तो लाइक भी कर दिया कीजिए वीडियो अगर अच्छा लगे तो। तो देखिए हम इसे कंटिन्यू चला रहे हैं किस तरह से ऊपर नीचे इसे गोल गोल करके भी हम इसे चलाते आ रहे हैं। तो आप लोग भी चलाते रहिए। देखिए अब हम इसमें नारियल का पाउडर ऐड कर लिए हैं। अब हम इसमें चीनी ऐड करेंगे। तो चीनी भी हम ऐड कर लिए हैं। इसे चलाकर हम आप लोगों को दिखाते हैं ताकि अच्छे से चन, चीनी मिल जाए। इसे हम एकदम पूरे अच्छे से मिलाते रहेंगे इसको ताकि टेस्ट बहुत ही अच्छा बने। हम जब भी पूजा पाठ घर में होता है तो हम खीर इसी टाइप से बनाते हैं। तो देखिए कुटी हुई इलायची भी ऐड कर लिए हैं, इससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। मसाला भी जो था नारियल छोड़ा वो भी हम ऐड कर लिए हैं। इसे हम चलाते हैं, चलाकर दिखाते हैं। तो आप लोग वीडियो में बने रहिए, आप मेरा पूरा वीडियो देखिए तभी आप लोगों को समझ में आएगा। तो देखिए इसे हम अच्छे से चलाएंगे। जितना आप खीर को चलाइएगा उतना ही अच्छा से खीर बनकर तैयार होगा। यहाँ मेरा दूध एक लीटर से ज़्यादा ही था और हम तीन ही मुट्ठी चावल ऐड किए हैं, पानी बिल्कुल नहीं हम यूज किए हैं। तो आप देख सकते हैं खीर का कलर भी कितना अच्छा है, एकदम लग रहा है बिल्कुल पानी नहीं पड़ा है, हम थोड़ा सा भी पानी ऐड नहीं किए हैं और तीन ही मुट्ठी चावल से खीर बनाकर आप लोगों को दिखा रहे हैं कि कितना अच्छा खीर बना है मेरा। पहले भी आप लोग थोड़ा सा ही बनाकर देखिए इस अंदाज में, बहुत ही अच्छा लगता है। तो देखिए कितना अच्छा है। अब मेरा खीर बनकर बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो चलिए इसे हम आप लोगों को दिखाते हैं परोस कर। तो देखिए देखिए कितना अच्छा लग रहा है खीर देखने में। आप लोगों को देखने से ही पता चल गया होगा कि मेरा खीर कितना अच्छा है। तो टेस्ट करके कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि खीर कैसा लगा आप लोगों को। हम आपका कमेंट का इंतज़ार करते हैं। मिलते हैं अगले न्यू वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए हमें इजाज़त।